नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी के लिए कुछ एक महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। आप सभी ने देखा होगा बवासीर एक ऐसी बीमारी है जिससे बहुत सारे लोग समय समय पर प्रताड़ित हो ही जाते हैं या पीड़ित हो ही जाते हैं। समझ में नहीं आता है कि बवासीर की समस्या से निपटा कैसे जाए, वो भी घरेलू दवाओं के द्वारा। बवासीर जब भी हम बहुत ज़्यादा तीखा, मीठा या मसालेदार चीज़ें खाते हैं तो हो जाती है। खट्टी चीज़ें बहुत ज़्यादा खाएं यानी कि खान पान की गड़बड़ी से हो जाती है। कैसे ठीक करेंगे इसको होममेड रेमेडीज़ के द्वारा, आज का हमारा यही टॉपिक है। बवासीर के लिए एक कप ताज़े दूध में नींबू निचोड़कर तुरंत पी लीजिए। गाय का अगर दूध हो तो और भी अच्छा होता है, आपके बवासीर में फ़ायदा मिलेगा, बवासीर ठीक होने लगती है। चने के दाने के बराबर देशी कपूर को केले में डालकर खाएं, इससे बवासीर में आराम मिलेगा। ध्यान से सुन लें, चने के दाने के बराबर देशी कपूर को केले में डालकर खाइए, बवासीर में लाभ मिलेगा। नागदोन के तीन तीन पत्ते रोज सुबह शाम खाइए, बवासीर में आपको आराम मिलेगा। नारियल के छिलके का पाउडर करके एक से दो ग्राम को छाछ के साथ नियमित रूप से कुछ दिनों तक लीजिए, आपको बवासीर से राहत मिलेगी। नियमित रूप से छाछ का सेवन कीजिए, आंवला और एलोवेरा का जूस पीजिए, आपको बवासीर में राहत मिलेगी। सुबह उठकर पानी पीते हैं अगर आप, बैंगन, गर्म मसाले एवं अचार का सेवन नहीं करते हैं तो आपको बवासीर में राहत मिलेगी। बवासीर के रोगियों को खासा ध्यान रखना चाहिए कि कभी भी बहुत मसालेदार चीज़ें नहीं खानी चाहिए, तीखी खट्टी चीज़ें ज़्यादा नहीं खानी चाहिए, नहीं तो आपको नुकसान देगी। ये था आज का हमारा वॉइस ओवर बवासीर की बीमारी से निपटने के लिए। अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ एक और महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।